अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं YouTube channel MLT Hub with kamran। मैं हूं कामरान। कैसे हैं डियर व्यूअर्स? उम्मीद है सब ठीक ठाक होंगे। आज का टॉपिक बहुत अहम है और आज का टॉपिक है RDW test, जिसे red cell distribution width भी कहा जाता है। वक्त ज़ाया नहीं करेंगे, शुरू करेंगे इस अहम टॉपिक को। सबसे पहले बात करते हैं कि RDW या red cell distribution width किसे कहा जाता है। ये एक पैरामीटर है और ये कंप्लीट ब्लड काउंट में किया जाता है और इस RDW पैरामीटर की मदद से हम बहुत आसानी से जान सकते हैं कि रेड ब्लड सेल्स के वॉल्यूम में और साइज़ में कितने मिकदार में तब्दीलियां हुई हैं और रेड ब्लड सेल का साइज़ और वॉल्यूम कितना तब्दील हुआ है, उसमें क्या-क्या तब्दीलियां हुई हैं। RDW की वैल्यूज़ को अक्सर इसका मुवाज़ना किया जाता है MCV यानी मीन सेल वॉल्यूम के साथ, और इन दोनों के वैल्यूज़ को कंपेयर करके, इन दोनों का मुवाज़ना करके बहुत अहम बीमारियों के बारे में जाना जा सकता है। RDW के पैरामीटर की मदद से ब्लड फिल्म में या जिसे पेरिफेरल स्मेयर भी कहा जाता है, तो उसमें एन आइसोसाइटोसिस की मिकदार का भी पता लगाया जाता है कि रेड ब्लड सेल के साइज़ में कितनी तब्दीलियां हुई हैं। लेकिन ये याद रखिएगा कि बाज़ औक़ात ऐसा भी होता है कि RDW बिल्कुल नॉर्मल होता है, लेकिन जिस्म में फिर भी कोई बीमारी होती है, कोई मेडिकल कंडीशन होती है जो आगे जाकर Causes में मैं बताऊंगा, तो मेरे साथ रहिएगा। अगर बात करें कि RDW का जो टेस्ट है, जो पैरामीटर है, तो ये क्यों किया जाता है, इसका मकसद क्या है और इसका फ़ायदा क्या है, तो इस पैरामीटर की मदद से हम एनीमिया के अक़साम के मुतल्लिक़ जान सकते हैं और कुछ सेहत के हवाले से हालतें हैं हमारे जिस्म में, उसके मुतल्लिक़ भी जान सकते हैं, जैसे कि अगर जिस्म में थैलेसीमिया हो, जिगर की बीमारी हो, कैंसर हो, या फिर कुछ पैदाइशी बीमारियां हैं, हालतें हैं जिसकी वजह से जिस्म में एनीमिया हो जाता है, तो इन सारी हालतों के मुतल्लिक़ हम RDW के पैरामीटर से जान सकते हैं। अभी बात करते हैं RDW के अक़साम पर, तो इसकी दो अक़साम हैं। पहली किस्म को कहा जाता है RDW-CV, CV का मतलब है कोएफिशिएंट ऑफ वेरिएंस, और दूसरा है RDW-SD जिसे कहा जाता है स्टैंडर्ड डिविएशन। यहाँ पर एक चीज़ नोट कीजिएगा कि अगर आप पता लगाना चाहते हैं मरीज़ के खून में RDW-CV का और RDW-SD का, तो इसके लिए आपको ऑटोमेटेड हेमाटोलॉजी एनालाइज़र की ज़रूरत होगी, उसी से इन दोनों पैरामीटर्स का पता चल सकेगा। और अगर कोई CBC के पैरामीटर्स को मैनुअली करता है तो ये याद रखें कि RDW-CV और RDW-SD का मैनुअली हम पता नहीं लगा सकते, मैनुअली हम इसे टेस्ट नहीं कर सकते। तो इन दोनों के लिए ऑटोमेटेड हीमाटोलॉजी एनालाइज़र का होना ज़रूरी है। चलें बात करते हैं नॉर्मल रेंज पर RDW cv और RDW SD की, कि ब्लड में इन दोनों की नॉर्मल रेंज क्या होती है। तो RDW SD की नॉर्मल रेंज होती है 40 से लेकर 55 फेमटो लीटर तक और RDW cv की नॉर्मल रेंज होती है ग्यारह इशारिया पाँच से लेकर पंद्रह फ़ीसद तक। यहाँ पर एक चीज़ आपने याद रखनी है जो कि बहुत अहम है, जब भी आप गूगल में सर्च करते हो, किसी किताब में सर्च करते हो RDW के नॉर्मल रेंज के मुतल्लिक, या जब आप रिपोर्टिंग करते हो RDW की, तो आपने देखा होगा कि ये हमें हमेशा परसेंटेज में मिलता है। तो इससे एक चीज़ ज़ाहिर हुई कि RDW SD में और RDW cv में जो परसेंटेज में होता है तो वो RDW cv होता है। तो RDW के लिए हमेशा RDW cv का जो रिज़ल्ट है वो बहुत अहम जाना जाता है क्योंकि वो परसेंटेज में होता है। खून का नमूना कैसे लेंगे हम RDW पैरामीटर जानने के लिए? तो तीन से पाँच एम एल खून का नमूना लिया जाता है E D T A tube में और फिर इस ट्यूब से हम टेस्ट को रन करते हैं ऑटोमेटेड हीमाटोलॉजी एनालाइज़र पर और फिर हम पता लगाते हैं RDW का। डियर व्यूअर्स, जो दोस्त मेरे चैनल पर नए हैं तो वो मेरे चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब और साथ में जो बेल का निशान है उसे भी दबा दीजिए ताकि हमारी हर आने वाली नई वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिल सके। जानते हैं उन हालतों के मुतल्लिक जिसमें खून में RDW का लेवल बुलंद हो जाता है, हाई हो जाता है, तो वो हालतें हैं जब जिस्म में आयरन की कमी होती है, फोलेट की कमी होती है और विटामिन बी ट्वेल्व की कमी होती है तो RDW बुलंद हो जाता है खून में। अगर MCV हाई होगी, RDW हाई होगा, तो इससे ये पता चलेगा कि मैक्रोसिटिक एनीमिया है और आप लोगों को पता है कि मैक्रोसिटिक एनीमिया कॉमनली फोलेट और विटामिन बी ट्वेल्व की कमी की वजह से होता है। अगर MCV मरीज़ का लो है और RDW हाई है तो इसका मतलब है कि माइक्रोसिटिक एनीमिया है और माइक्रोसिटिक एनीमिया की जो सबसे बड़ी वजह है वो जिस्म में खून में आयरन की कमी है, तो इसलिए इस तरह का रिज़ल्ट होगा, यानी कि आयरन डिफिशेंसी एनीमिया होगा। अच्छा, अभी उन हालतों पर बात करते हैं जिसमें RDW बिल्कुल नॉर्मल होता है लेकिन जिस्म में फिर भी कोई बीमारी होती है, तो वो हालतें हैं RDW नॉर्मल होगा लेकिन MCV लो होगा, तो इसका मतलब होगा कि जिस्म में जो एनीमिया है तो वो थैलेसीमिया की वजह से है, या फिर जिस्म में कोई बहुत ही क्रॉनिक बीमारी है जैसे कि क्रॉनिक किडनी डिजीज़ की वजह से। अगर RDW नॉर्मल है और MCV जो है वो हाई है तो इसका मतलब है कि जिस्म में एप्लास्टिक एनीमिया है, जिगर की कोई बीमारी हो सकती है या फिर अल्कोहलिज्म की वजह से है। बहुत ज़्यादा शुक्रिया MLT Hub with kamran देखने के लिए। उम्मीद है ये लेक्चर आप लोगों के लिए मुफीद साबित होगा। अगर आपने पसंद की हो इस वीडियो को तो ज़रूर लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर करें, हमारे channel MLT Hub with kamran को सब्सक्राइब करें। अपना ढेर सारा ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।